चलिए अब बात करते हैं तुला राशि की। तो तुला राशि का साल 2024 कैसा रहेगा इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो भाई वार्षिक कुंडली के अनुसार ये वार्षिक कुंडली हो रही है। बुध और शुक्र आपके वृश्चिक राशि धनभाव में बैठे हैं, सूर्य और मंगल भाई आपके तृतीय भाव में बैठे हैं और तृतीय भाव के कारक सूर्य और मंगल ही होते हैं, यानी पराक्रम में कुछ वृद्धि होने वाली है। अब क्या होगी इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। पंचम भाव में शनि महाराज बैठे हैं, शश योग बना रहे हैं। सप्तम भाव में गुरु बैठे हैं, हंस योग बना रहे हैं। तो कहीं ना कहीं साल 2024 चाहे आपकी नाम राशि तुला हो मित्रों, चाहे आपकी जन्म राशि तुला हो, चार बड़े बदलाव या पांच बड़े बदलाव आपके जीवन में आ रहे हैं। यानी चार पांच बड़े बदलाव, पॉजिटिव चेंज आपके जीवन में आएंगे, आके ही रहेंगे। वार्षिक कुंडली ये बता रही है। चलिए वो बड़े बदलाव क्या है ये मैं बता देता हूं। पहला बदलाव आपकी हेल्थ पे और आपकी हेल्थ पे आने वाला है। यानी साल 2024 का अगर आप टोटल करेंगे तो कहीं ना कहीं ये आठ नंबर का साल है, शनि का साल है और आने वाले संवत्सर के अंदर भी शनि टॉप पोजीशन में रहेंगे, यानी मंत्री पद में रहेंगे। और आपकी राशि में शनि उच्च के होते हैं और शनि के गुरु जो है शुक्राचार्य हैं, तो आपका बुरा नहीं हो सकता। यानी कि ये जो आठ नंबर का साल है आपके लिए बड़ा लाभकारी है। सबसे पहला आपके व्यवहार में परिवर्तन आ जाएगा। साल 2024 में आप आध्यात्मिक किताबें ज़्यादा पढ़ने लगेंगे या ग्रंथ पढ़ने लगेंगे, मोटिवेशनल स्टोरियाँ देखने लगेंगे, यानी अपने अपने नेचर में आप बहुत बड़ा चेंज ऑटोमेटिकली लाने वाले हैं। साथ ही साथ साल 2024 में आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी और आप हेल्थ को सुधारने वाले हैं, योगा जिम करने वाले, खूब मेहनत खूब पसीना साल 2024 में तुला राशि वाले बहाने वाले हैं और आकर्षण अपने शरीर में लाने वाले हैं। यानी साल 2024 तुला राशि वाले नौजवान, वृद्ध, शादीशुदा लोगों के लिए खून पसीना बहाने वाला साल रहेगा, खूब पसीना बहाने वाला साल रहेगा। खूब मेहनत करके आप अपने मोटापे को, अपनी बीमारी को, अपने कोलेस्ट्रॉल को कम करने वाले हैं। साल 2024 में आप हेल्थ के अंदर बहुत बड़ा काम करने वाले हैं, अपनी बुरी आदतों पे कंट्रोल करने वाले, छोड़ने वाले हैं, लोगों के लिए एग्जाम्पल सेट करने वाले हैं। साथ ही साथ दूसरा बड़ा चेंज आपके धन में आएगा। साल 2024 में बुध और शुक्र दोनों ही आपके धन भाव में बैठे हैं, तो छोटे-छोटे आप स्कीमों में इन्वेस्ट करने वाले हैं, धन निवेश करके मल्टीपल इनकम के सोर्स आप बनाने वाले हैं। यानी कि नौकरी से भी आप पे इनकम आएगी, जो आपने इन्वेस्टमेंट की है वहां से भी आएगी, प्रॉपर्टी से भी रेंट आएगा, यानी मल्टीपल तरीके से आप इनकम के सोर्स की जो प्लानिंग कर रहे हैं।
साल 2024 में वो सफल होने वाली है। मल्टीपल इनकम आपको मिलेगी और खासकर देखा जाए तो फरवरी से लेकर और अक्टूबर तक आप पे मल्टीपल इनकम के योग बनते हैं। यानी इस समय पे आपकी जो प्लान आप एग्जीक्यूशन करेंगे या जो प्लान आप बनाएंगे उसका फल आपको मिलेगा। तीसरा बड़ा प्रभाव संतान पे होगा, यानी संतान पे आप ध्यान देने वाले हैं, संतान से आपके रिलेशन में सुधार होगा, संतान को आप मोटिवेट करने वाले हैं, संतान की खामियों पे ध्यान देने वाले हैं, संतान पे आप ध्यान देने वाले हैं, संतान से आपके रिलेशन अच्छे बने। अगर आपकी बड़ी संतान है तुला राशि की तो उनके भी रुके हुए काम बनने वाले हैं। तो कुल मिला के संतान पक्ष आपका अच्छा आने वाला है। जिन तुला राशि वालों की संतान नहीं है, चाहे वो नाम राशि जाए, साल 2024 में आपको संतान का योग जरूर मिलेगा। यानी मनोवांछित संतान का योग साल 2024 में तुला राशि का बन रहा है, याद रखिएगा। पंचम भाव में शनि शश योग का निर्माण कर रहे हैं। साथ ही साथ चौथा बड़ा परिवर्तन आपके करियर में आ रहा है, यानी करियर में देखा जाए तो कहीं ना कहीं चंद्रमा दसम भाव के स्वामियों के लाभ भाव में बैठे, जो पद जो डेजिग्नेशन की उम्मीद आप कर रहे हैं, जिसके लिए मेहनत कर रहे हैं, लेकिन जरा जरा से पॉइंट से आप रुक जा रहे हैं, तो साल 2024 में अगर आप करी, करियर के लिए कड़ी मेहनत करेंगे तो वो सफलता आप अचीव करने वाले हैं। यानी कि दसम का स्वामी लाभ भाव में होने से कहीं ना कहीं आ, साल 2024 में करियर में की गई मेहनत से आपको मनोवांछित करियर में फल मिलने वाला है। कहीं ना कहीं मनोवांछित तोहफा साल 2024 में करियर व्यापार के अंदर विद्यार्थियों को मिलने वाला है। तो आपको मेहनत करनी है, याद रखिएगा। और जो डीमोटिवेट लोग आपको करते हैं ना, उनको दूर कर दीजिए, अपने जीवन से साइड कर दीजिए, नहीं तो वो आपको परेशान करेंगे, आपके लक्ष्य में पहुंचने से रोकेंगे, उनको साइड कर दीजिएगा, याद रखिएगा। यानी करियर के लिए, व्यापार के लिए, विद्यार्थियों के लिए, विदेश जाना चाहते हैं या कोई गोल अचीव करना चाहते हैं, साल 2024 वंडर वंडरफुल रहेगा। पांचवा परिवर्तन आपके दाम्पत्य जीवन में, जो कुंवारे हैं भाई, साल 2024 में जनवरी से ही उनके विवाह के योग में बनना स्टार्ट हो जाएंगे। जो लिविंग रिलेशन में, तो उनका आ, साल 2024 में माता पिता के द्वारा कहीं ना कहीं शादी के ऑफर आने लगेंगे। यानी माता पिता का प्रेशर शादी पे तुला राशि पे रह सकता है, खासकर कुंवारे लड़का लड़कियों पे। भाई आप पे माता पिता का प्रेशर रहेगा, तो माता पिता को आपको समझाना। वहीं साल 2024 आपके पार्टनर के लिए बड़ा अच्छा रहेगा, पद प्रमोशन धन के लिए बहुत अच्छा रहेगा, वहीं पर उनका भाई शादी का योग भी बनता है। तो कुल मिला के पांच चीज़ों के लिए पांच बड़ी घटनाएं आपके साथ में हो सकती है। और साल 2024 में जो कुंवारे हैं उनके लिए एक और बात बोल लेता हूँ भाई, साल 2024 में आपको निर्णय लेना पड़ेगा कि माता पिता के हिसाब से आपको शादी करनी है, क्योंकि पार्टनर से अगर आप शादी की सोच रहे हैं तो साल 2024 में वो नहीं करने वाला, वो आगे जा सकता है और डिले भी हो सकता है, वहाँ 50-50 चांस है। और माता पिता या कुटुंब से जो रिश्ता आया है, अगर आप हाँ बोलेंगे तो आज ही आपकी शादी होगी, निर्णय आप पे है। चलिए, आप यूट्यूब की हिस्ट्री के अनु, अनु, के मैं पहली बार हम लेके आ रहे हैं डेट वाइज आपके जीवन का चक्र कि किस डेट में आपके जीवन चक्र घूम जाता है, बदल जाएगा, बुरा होगा अच्छा होगा, उसके बारे में चर्चा करेंगे। पहला तुला राशि पे जीवन चक्र बदलता है वो होगा 1 जनवरी 2024 से लेकर और पूरा 28 फरवरी 2024 तक, यानी जनवरी फरवरी के महीने में भाई आप पे शनि का प्रभाव रहेगा। यानी कि ये जो दो महीने हैं जो तुला राशि वाले पुराने गलतियों के पे सबक लेंगे, अपने अंदर चेंज लाने वाले, पुरानी समस्याओं का आप समाधान करने वाले, कहीं ना कहीं इस समय पे आप पे खूब काम रहेगा। इन दो महीने के अंदर आप खूब धन लाभ आपके अंदर रहेगा, स्वास्थ्य भी आपका अच्छा रहेगा, बुरी आदतों पे आप कंट्रोल करेंगे और हेल्थ पे बहुत ध्यान देने वाले हैं। साथ ही साथ संतान पे भी ध्यान देंगे, परिवार पे भी ध्यान देंगे। संतान परिवार से जो रिलेशन खराब हो रहे थे उसको आप सुधारने की कोशिश करेंगे, क्योंकि मंत्री पद में भी शनि बैठे हैं। तो फरवरी 2024 तक का समय अच्छा रहेगा तुला राशि के लिए। उसके बाद फिर आपकी डेट बदलेगी, यानी 31 मार्च 2024 तक आप पे बुध का प्रभाव रहेगा फरवरी से, यानी पूरा मार्च के महीने में। पूरे मार्च के महीने में देखा जाए तो दाम्पत्य जीवन में थोड़ा अनबन रहेगी, यानी अगर आप आ, लिविंग रिलेशन में हैं या कुंवारे हैं तो भाई आपके पार्टनर से आपके अनबन रहने वाले हैं और आपके मन में बड़ी चंचलता इस समय पे रहेगी। ढेर सारे आप बेफालतू के खर्चे कर सकते हैं, आपके खर्चों में वृद्धि रहेगी, यानी कि मन में चंचलता होने के कारण आप कुछ ऐसे गलत निर्णय कर सकते हैं, अपने खर्चे बढ़ा सकते हैं जिससे आपको पछताना पड़ सकता है, आपका बजट बिगड़ सकता है, आप पे कर्जा हो सकता है, आप पे लायबिलिटी हो सकती है। तो मार्च के महीने में आपको मन को साधना है, याद रखिएगा। और अचानक खूब सारी यात्रा भी आप करने वाले हैं। इस समय पे धन और करियर में थोड़ी गलतियां भी रहेंगी, मैनेजमेंट से आपको सुननी भी पड़ेगी या आपकी लापरवाही के कारण काम डिले होगा। तो मार्च का महीना तुला राशि को अपने मन पे भाई कंट्रोल करना पड़ेगा, खर्चों पे कंट्रोल करना पड़ेगा। कोई बड़ा निर्णय मार्च के महीने में आपको नहीं लेना, नहीं तो उल्टा पड़ सकता है। उसके बाद फिर आपका रोटेशन बदलता है, यानी 7 जून 2024 तक अचानक 31 मार्च के बाद से लेकर यानी अप्रैल, मई और 7 जून तक देखा जाए तो आप पे केतु का प्रभाव रहेगा। और और वार्षिक कुंडली में केतु आपके 12वें भाव में बैठे हैं तो आध्यात्मिक परिवर्तन आएगा, यानी कि किसी गुरु के आश्रम में आप जाएंगे, किसी गुरु से आप इंस्पायर होंगे, उनकी काफ़ी वीडियो देखने वाले हैं, यानी आध्यात्मिक परिवर्तन आपके अंदर आने वाला है। खूब मंत्र जाप करने वाले हैं, खूब अपने अंदर आध्यात्मिक परिवर्तन तुला राशि वाले लाने वाले हैं, नॉनवेज और बुरी चीज़ें छोड़ने फिर दोबारा छोड़ने वाले हैं। यानी कुल मिला के देखा जाए यहाँ पर 7 जून तक आप में बहुत बड़ा आध्यात्मिक परिवर्तन आएगा। हाँ, इस समय पे आप किसी नए काम में इन्वेस्ट करने वाले हैं और साथ ही साथ इस समय पे आपके वाहन पे और बिजली पे आप पे खर्चा आएगा, यानी कि घरेलू आपके खर्च बढ़ सकते हैं। यानी इस समय पे करियर और धन नॉर्मल है। उसके बाद फिर तुला राशि की डेट चेंज होती है, यानी सत्रह सात जून 2024 से लेकर और 17 नवंबर 2024 तक फिर आप पे शुक्र का प्रभाव आएगा। और शुक्र वार्षिक कुंडली में आपकी कुंडली के अनुसार बुध और शुक्र दोनों बैठे हैं, तो यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा इनकम के सोर्सेज प्राप्त होंगे, यानी एक्स्ट्रा या डबल इनकम का लाभ आपको प्राप्त होगा। और 7 जून के बाद से और 17 नवंबर तक आपको खूब धन प्राप्त होगा, डबल इनकम का योग बनेगा, यानी धन के लिए, काम के लिए ये समय बहुत अच्छा है, काम की भी भरमार रहेगी। साथ ही साथ कुछ आप उत्तेजना में या गलत काम में भी धन खर्च करेंगे, उस पर आपको कंट्रोल करना है, याद रखिएगा। यानी कि 17 नवंबर तक खूब फाइनेंस स्थिति, करियर की स्थिति बढ़िया रहेगी। उसके बाद देखा जाए तो 31 दिसंबर 2024 तक सूर्य का अंतर आएगा, यानी कि ऑफिस के अंदर, मैनेजमेंट के अंदर, सीनियर के अंदर बड़ा परिवर्तन आएगा, आपकी पावर बढ़ेगी, समाज से आपको सम्मान मिलेगा, पद धन में वृद्धि होगी, जाता हुआ साल भी तुला राशि के लिए अच्छा रहेगा। तो कुल मिला के देखा जाए तो 12 महीने के अंदर मार्च का महीना ज़्यादा आपका खराब रहने वाला है। मार्च में आपको खर्चों पे कंट्रोल करना है, कोई नई इन्वेस्टमेंट नहीं करनी, याद रखिएगा मार्च का महीना आपके लिए खराब रहेगा। तो मित्रों, इस कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, जय माता दी।